हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं welding joints के बारे में। देखिए डिफरेंट डिफरेंट welding joints हैं, तो उसको आज हम समझेंगे। हमारे पास देखिए दो वर्क पीस है, इन वर्क पीस को हमने ज्वाइंट बनाना है। तो देखिए वेल्डिंग जब हम करते हैं तो ज्वाइंट बनाने के लिए अलग अलग मेथड हैं। तो उसमें सबसे पहले हमारे पास है butt joint. देखिए butt joint क्या है कि दो प्लेट्स आपस में एज टू एज मिल जाएं। जैसे मान लो कि ये दो प्लेट्स हैं हमारे पास और इन दो प्लेट्स को मैं जोड़ना चाहता हूं, तो इन दो प्लेट्स को मैं अगर ऐसे जोड़ता हूं एज टू एज, तो इसका नाम होता है हमारे पास butt joint, जब एज एज से दूसरा एज जुड़ जाए। और दूसरी तरफ हमारे पास एक जॉइंट होता है lap joint. लैप क्या मतलब है? लैप हिंदी में बोल देते हैं गोदी, किसी की गोदी में बैठना। तो लैपटॉप है, जैसे हमारे गोदी में आता है लैपटॉप, तो वो क्या बन गया, लैपटॉप बन गया। इसी तरह lap joint, ये ओवरलैप कर गया, ये इसके ऊपर मैं रख दूं तो ये एक तरह से ओवरलैप कर गया, तो ये कौन सा बन गया, lap joint. तो इसमें हम डिफरेंट चीजें देखेंगे, डिफरेंट जॉइंट देखेंगे किस तरह से होते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है butt joint, जो कि इस तरह का होता है। इसमें हमारे पास जो एजेस हैं वो सीधे होते हैं, स्ट्रेट होते हैं, और इसके ऊपर वेल्डिंग करी जाती है। और इसका नाम जो रखा गया है उसका नाम रखा गया है स्क्वायर butt joint. और दूसरा नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए वेल्डिंग जब होती है ना, तो यहाँ पे इन दोनों के स्ट्रेट होने के कारण वेल्डिंग सही प्रॉपर हो नहीं पाती। तो इसके लिए इसका सोल्यूशन बनाया गया। सोल्यूशन क्या बनाया गया कि इसको हम एजेस से थोड़ा काट दें। अगर मैं यहां से इसको एजेस को थोड़ा काट दूं, यहां से अगर मैं इसको काट देता हूं यहां से, तो एक वी शेप बन जाएगी, कुछ इस तरह से वी शेप बन जाएगी। ये देखिए इस तरह से। तो ये जो अगर काट दूं यहां से तो ये वी बन गया एक। तो इसके कारण क्या होता है कि वेल्डिंग जो है वो प्रॉपर होने लग जाती है, कि यहाँ पे एक वेल्डिंग बीड बनती है वो एक्स्ट्रा बन जाती है। ये देखो इस तरह से वी शेप बन जाती है, समझ रहे? तो ये वेल्डिंग शेप जो यहाँ पे है ये है butt joint ही, लेकिन वी बनने के कारण यहाँ स्पेशल we बन रहा है, तो इसका नाम बन जाता है सिंगल we butt joint. इसका नाम बन जाता है सिंगल we butt joint. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं सिंगल we butt joint, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। अब और ज्यादा इसमें मॉडिफिकेशन करेगी कि अगर कहते हैं यहाँ पे कट लगा सकते हैं तो दोनों तरफ भी तो लगा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इसको भी यहां से कट लगाते हैं और यहां से कट लगाते हैं।
और यहां से इसको काट देते हैं और यहां से इसको काट देते हैं, तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, डबल we. दो तरफ से अगर मैं करूं, देखो इस तरह से ज्वाइंट बने, तो ये मेरा ज्वाइंट जो है वो यहाँ पे इस तरह का बनेगा, तो डबल we बन जाएगा। ये हमारे पास इसमें कब तक ये वाला ज्वाइंट किस तरह से बनाने हैं वो डिपेंड किस पे करेगा, वो थिकनेस पे डिपेंड करेगा। जो अगर तो हमारी थिकनेस, ये वाली प्लेट की थिकनेस जो है वो चार पॉइंट पाँच एम एम तक की है, चार पॉइंट पाँच एम एम तक की है, तो ये वाला हम स्क्वायर butt joint लगा सकते हैं, यहां तक हम कर सकते हैं। और अगर जो हमारे पास थिकनेस है इसकी, अगर मेरे पास थिकनेस बढ़ जाती है बढ़ जाती है और वो चार पॉइंट पाँच से लेके सोलह एम एम तक हो जाती है, सोलह एम एम तक हो जाती है, तो हमारे पास जॉइंट बनता है वो सिंगल we butt joint बनेगा। और अगर हमारे पास थिकनेस है वो सोलह एम एम से भी बढ़ जाती है, सोलह एम एम से प्लेट की थिकनेस बढ़ जाती है, मोर देन सोलह एम एम हो जाती है, तो हम कौन सा जॉइंट बनाएंगे, डबल we butt joint. तो इसमें आप डिफरेंस इस तरह से याद करो, और ये ऑब्जेक्टिव टाइप में बहुत आता है, आप देखोगे तो एस एस सी जे ई में ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप इसकी वैल्यूज याद रखें। इसके बाद इजी है हमारे पास। इजी किस तरह से है, हमें समझना इसको कि हमारे पास ये ज्वाइंट जो है अब वी बन रहा था, इसकी शेप अगर यू शेप बन जाए, इस तरह से कटिंग इस तरह से हो कि इसकी यू बने, यहां से कटिंग इस तरह से हो इस प्लेट्स की, तो ये यू बने इस तरह से, इसके पास जो शेप बनेगी वो सिंगल you butt joint कहलाएगा। और इसमें भी यही है कि चार पॉइंट पाँच एम एम से लेके सोलह एम एम तक अगर इसकी थिकनेस है तो हम single U butt joint use करेंगे। और अगर दोनों तरफ मैं इसी तरह से वेल्डिंग कर दूं, इसी तरह से कटिंग करके, इसकी मेन क्या है, इस प्लेट्स की कटिंग है, इसकी जो थिकनेस है वो फिर क्या होगा कि more than sixteen more than sixteen M M हो प्लेट की, तो हम क्या करेंगे, double U butt joint use करेंगे। देखिए हमारे पास कई बार क्या होता है कि butt joint है और इसमें हमारे पास प्लेट एक जो है थिकनेस ज्यादा है और एक की थिकनेस कम है, हमारे पास एक की थिकनेस हमारे पास मान लो कि कम है, तो हम क्या करेंगे कि इसको यहां से काट देंगे, इसको जो पतली वाली प्लेट है यहां से काट देंगे इसको। तो इसके कारण क्या होगा कि बेवल करना, इसको बेवल करना बोलेंगे, और यहां पे वेल्डिंग कर देंगे, इसकी वेल्डिंग यहां पे हो जाएगी।
तो इसके कारण ऐसा अगर बने तो उसका नाम होता है single bevel, single bevel butt joint, ठीक है, बेवल butt joint. तो ये हमारे पास आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास देखिए जो ज्वाइंट बनता है वो है lap joint. अब lap joint में मेरे पास किस तरह से शो करेंगे कि दो प्लेट्स आपस में ओवरलैप कर रही हैं, एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट है हमारे पास। तो मेरे पास ये प्लेट है, तो ये इस तरह से अगर हो और ये ओवरलैप कर जाए, यहाँ पे ओवरलैप कर रही है और इस तरह से है प्लेट, और अगर ओवरलैप कर रही है और एक साइड में इसके यहाँ सिर्फ वेल्डिंग कर देता हूँ, सिर्फ यहाँ यहाँ पे वेल्डिंग कर रहा हूं, ये देखिए, तो ये सिंगल lap joint कहलाएगा, सिंगल लैप। और अगर मैं इसकी वेल्डिंग जो है वो दोनों तरफ कर देता हूं कि यहाँ पे भी वेल्डिंग कर दूं और यहाँ पे भी कर दूं, और इसका लैप दिखाने के लिए मैं यहाँ पे दिखाता हूं कि ओवरलैप यहाँ पे कर रहा है, ठीक है, ओवरलैप ये यहाँ पे कर रहा है, और ये वेल्डिंग जो है मैं यहाँ पे कर दूं, तो वेल्डिंग यहाँ पे भी और यहाँ पे भी अगर वेल्डिंग हो जाए तो उसका नाम आ जाएगा डबल डबल lap joint. वो था सिंगल lap joint और ये है डबल lap joint. तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। देखिए नेक्स्ट हमारे पास है टी जॉइंट। तो यहाँ पे टी जॉइंट में देखिए उल्टा बना हुआ है, तो इसके आप देखिए किस तरह से आप कर सकते हैं कि यहाँ पे भी वेल्डिंग हो सकती है और इसके इस साइड भी वेल्डिंग हो सकती है, तो ये टी जॉइंट हमारे पास आ जाएगा। तो जॉइंट्स काफी अलग अलग हैं जिसको हमने समझना है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कॉर्नर ज्वाइंट। देखिए कॉर्नर ज्वाइंट में हमारे पास इस तरह से अगर बन रहा है तो दो शेप इस तरह की है तो उसको हम कॉर्नर ज्वाइंट कहेंगे। तो इसकी यहाँ पे वेल्डिंग की जा सकती है, यहाँ पे वेल्डिंग की जा सकती है। और दूसरा क्या है हमारे पास इसका ऑप्शन है कि हम यहाँ पे वेल्डिंग कर दें इसके, इसकी ज्वाइंट बनाने के लिए, इन दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ पे वेल्डिंग की जा सकती है। तो ये कॉर्नर ज्वाइंट हमारे पास है। नेक्स्ट है हमारे पास देखिए टी टी ज्वाइंट जो है उसमें और ज्यादा डिफरेंट क्या आ सकता है देखते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे वेल्डिंग ज्वाइंट में क्या क्या डिफरेंट है। देखिए टी ज्वाइंट में हमारे पास एक और क्या ऑप्शन आएगी, तो हमारे पास इस तरह का अगर टी ज्वाइंट बनेगा उसको हम कहेंगे square T joint, square T joint. जैसे हमारे पास स्क्वायर butt joint था ना, वैसे सेम है कि इसको हमने काटा नहीं कहीं से, इसलिए इसका नाम स्क्वायर टी जॉइंट रख दिया। अगर मैं यहां से इसको कट लगा के और यहां पे वेल्डिंग कर देता हूं, इसके यहां पे मैं वेल्डिंग कर देता हूं, तो इसका नाम जो बन जाएगा वो बन जाएगा हमारे पास single bevel T joint, single bevel T joint. हमारे पास है यहाँ पे कि बेवल दो तरफ से बेवल करें, यहाँ भी वेल्डिंग कर सकते हैं और हम यहाँ पर भी वेल्डिंग कर सकते हैं, इस साइड भी।
तो हम ये देखिए स्ट्रेंथ जैसे जैसे बढ़ानी है तो हमें मॉडिफिकेशन करनी पड़ती है, उसकी थिकनेस के अकॉर्डिंग, उसका आ, हमारे पास स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग हमें चेंजेस लाने पड़ते हैं। तो इस तरह से अगर आता है तो वो double bevel double bevel T joint के लिए। तो नेक्स्ट है हमारे पास देखिए एज जॉइंट। एज जॉइंट कुछ अलग अलग तरीके से हो सकता है कि हमारे पास मान लो कि प्लेट्स हैं अलग अलग जगह पे जुड़ी हुई हैं, दो पैरेलल से जुड़ी हुई हैं। देखो ये पैरेलल इसके, ये इसके पैरेलल, ये इसके पैरेलल। तो आप इसको एज पे यहाँ पे भी कर सकते हो वेल्डिंग, यहाँ पे भी वेल्डिंग हो सकती है और हम यहाँ पे इसकी वेल्डिंग कर सकते हैं। तो जॉइंट्स हैं अलग अलग, तो उसके अकॉर्डिंग हम करेंगे। तो एज यहाँ से भी हो सकता है और यहाँ पे भी हो सकता है। तो आपको अकॉर्डिंग टू हमारी पोजीशन कैसी है, उसकी लोकेशन कैसी है, उसके अकॉर्डिंग हमें वेल्डिंग करनी पड़ती है। उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी। ज़्यादा वीडियोस अगर मेरी देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब के सर्च बॉक्स में लिख दीजिए टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए gear institute. ये मेरे चैनल का नाम है और सब्सक्राइब करना मत भूलें। मैं नई नई आपके वीडियो लाता रहूंगा आपके लिए। और देखिए मैंने SOM, TOM, F M, theory of machine जो भी है सब पे मैंने वीडियोस बनाई हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को खोलिए और प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हैं। Thank you, thank you so much.